तो आइए बात करते हैं। सबसे प्रॉपर चीज़ ये आती है कि मैपमाईइंडिया जो आईपीओ है उसके बारे में मैंने वीडियो में क्रिएट की थी। वहाँ पे कुछ क्वेश्चंस थे कि भाई इनके आईपीओ के लिए मैंने अलॉटमेंट तो ले ली है, बट मुझे पता कैसे चलेगा, मैं कहाँ पे उसको चेक कर सकता हूँ कि मेरे ऊपर लाइक मेरे अकाउंट के ऊपर शेयर्स अलॉट हुए हैं या नहीं हुए हैं। सबसे पहली बात ये थी कि mapmyindia जो था हमारा, जो यहाँ पे आईपीओ लॉन्च हुआ है, इसकी लिस्टिंग जो है वो 21 दिसंबर को है। सबसे पहली बात, मिनिमम जो लॉट साइज है वो 14 शेयर्स का है। आपका टोटल फंड जो लगेगा एक पर्टिकुलर लॉट को बाय करके चलने में वो 14,462 रुपीज़ है। इस कंपनी के बारे में मैंने आपको पूरी डिटेल पहले से ही बता दी है कि ये क्या करता है, maps related plus API related work करते हैं, सॉफ्टवेयर प्रोवाइड कराते हैं डिफरेंट डिफरेंट लाइक प्लेटफॉर्म्स को, एंड काफ़ी अच्छी सर्विस प्रोवाइड कराते हैं। कॉमन सी चीज़ ये आती है, आप यहाँ पे देख सकते हो, आप जब कहीं पे जाते हो तो आपको पता होता होगा कि किस सिटी में क्या चीज़ कहाँ पे पड़ती है, कहाँ पे बैंक्स हैं, कहाँ पे होटल्स हैं, कहाँ पे पुलिस स्टेशन हैं, वो सारी डिटेल ये कंपनी बेसिकली काम करती है इस फील्ड में। अब बात करें आज की, आज हमारा मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक ये है कि भाई जो आईपीओ टाइम टेबल है उसके हिसाब से 16 दिसंबर को हमें कंफर्मेशन मिल जानी चाहिए थी कि भाई हमारा आईपीओ में जो अलॉटमेंट है वो हुआ या नहीं हुआ। प्लस अगर नहीं हुआ है तो 17 दिसंबर को हमें यहाँ पे हमारा रिफंड फाइंड आउट होना चाहिए। बट बात की जाए तो सुबह तक के किसी का भी रिफंड फाइंड आउट नहीं हुआ था। एंड आपको एक और चीज़ बता देता हूँ कि आपको चेक कैसे करना है कि आपका जो अलॉटमेंट है वो अलॉटमेंट मिल चुका है या फिर नहीं मिला है। तो सबसे पहली बात आती है, आपको जाना होता है एक वेबसाइट पे जिसका नाम होता है लिंक इन टाइम। यहाँ पे इस वेबसाइट पे जब आप जाओगे और पर्टिकुलर यहाँ पे आपको आईपीओ सेट करना है कि लाइक हमारा आईपीओ प्लस हमारा पैन कार्ड डिटेल। आपको ध्यान होगा जब आप पेमेंट करते हो तो वहाँ पे पैन कार्ड डिटेल मांगी जाती है, प्लस आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिलता है और आपकी जो डीपी क्लाइंट आईडी, मतलब आपका जो डीमेट अकाउंट है उसका जो क्लाइंट आईडी की बात की जा रही है, वो जैसे ही यहाँ पे आप फिल करोगे तो आपको आपके अलॉटमेंट के बारे में पूरी कंफर्मेशन मिल जाएगी। और अगर वो रिसीव लाइक अलॉटमेंट नहीं हुआ है आपको तो आपको वहाँ पे पेमेंट की बात की जाएगी कहाँ पे आपका रिफंड दिया जा रहा है। तो रिफंड आने में आई थिंक शाम तक का समय लग सकता है, ये कॉमन सी बात आती है, आईपीओ ऐसे ही होते हैं। तो आज की वीडियो के अंदर मेन टॉपिक यही था कि अभी यहाँ पे 12:46 के आसपास हुए हैं, आप थोड़ा सा वेट कीजिए, अगर किसी का रिफंड अभी तक वापस नहीं आ पाया है तो कॉमन सी चीज़ है, वो जल्दी ही वापस आ जाएगा, क्योंकि 17 दिसंबर refund date find out यहाँ पे कर सकते हो आप। उसी के साथ में लिस्टिंग डेट 21 दिसंबर है। लेट्स सी कि क्या इसका पर्टिकुलर प्राइस लिस्ट होता है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड देखते हैं इस चीज़ को कि क्या इसका प्राइस पर्टिकुलर टाइम पर निकल कर आता है। तो कंपनी के बारे में पूरी डिटेल आपको मैंने लास्ट वीडियो में बताई रखी है, ऊपर आई बटन में चेक कर सकते हो कि कहाँ कहाँ पे ये कंपनी वर्क करती है, किस तरीके से काम करती है। ठीक है, सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में। आप इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, वहाँ पे जाके लिंक इन टाइम वेबसाइट पे जाके अपना अलॉटमेंट एप्लीकेशन नंबर फिल करके फाइंड आउट कर सकते हो।